Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ तमिलनाडु में डिफरेंट कोर्सेज में आपको कितना कट ऑफ लेके आना है, लगभग कितना जा सकता है आपका कट ऑफ और जिसमें आपको एडमिशन मिल जाए। तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं इस चैनल पर ऐसी ही और भी वीडियो लेके आता आती रहती हूँ। इससे पहले मैंने central university of Rajasthan and Punjab के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, तो आप वो जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। अब हम सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ तमिलनाडु की बात करते हैं। काफ़ी बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं कि तमिलनाडु का कितना किसका कट ऑफ जा सकता है। तो मैंने लास्ट ईयर की कट ऑफ देखी, कुछ कोर्सेज की मुझे कट ऑफ देखे थे, तो मैंने उनके अकॉर्डिंग ही आपको वीडियो बना दिया। तो जो कट ऑफ मैं बता रही हूँ वो प्रीवियस ईयर के लिस्ट के अकॉर्डिंग ही बना रही हूँ मैं आपके लिए कट ऑफ। बट जो पहले था मैं आपको फिर से बता देती हूँ कि पहले जो पैटर्न था, एक सही आंसर पे आपको एक नंबर मिलता था और अब जो है कि एक सही आंसर पे आपको चार नंबर मिलते हैं। तो उसके ही अकॉर्डिंग मैंने आपको क्या किया है, आपके कट ऑफ बताने जा रही हूँ। तो हम देखते हैं पहला किसका कट ऑफ है, MSc life science with specialisation biochemistry. MSc biochemistry में अगर आपने अप्लाई किया हो तो एसटी का 168, एससी का 188, ओपन का 208 और अदर बैकवर्ड क्लासेस का 152 जा सकता है। फिर नेक्स्ट कोर्स है एमए या एमएससी ज्योग्राफी में अगर आप करना है तो एसटी में 162, एससी में 180, ओपन में 156 जा सकता है, अदर बैकवर्ड क्लासेस में 150 जा सकता है आपका। फिर है एम एम टेक में अगर एम टेक साइबर सिक्योरिटी में अगर आपने अप्लाई किया हो तो एस टी में 160, एस सी में 180, ओपन में 212, अदर बैकवर्ड क्लासेस में 176 आपका इस बार जा सकता है। एम एस सी फिजिक्स में आपका कितना जा सकता है, एस टी का 100, एस सी का 168, ओपन का 200, अदर बैकवर्ड क्लासेस का 192 आपका जा सकता है। फिर एमएससी इन बायोइन्फॉर्मेटिक्स की अगर हम बात करें तो एसटी में 110, एससी में 156, ओपन में 168 और अदर बैकवर्ड क्लासेस में आपका 155 आपका जा सकता है। फिर हम बात करते हैं एमए पॉलिटिकल साइंस में अगर हम देखें तो एसटी में वन एक सौ बारह, एससी में वन फिफ्टी टू, ओपन में वन ज़ीरो एट और अदर बैकवर्ड क्लास में वन फोर्टी टू जा सकता है। अगर हम एम फिल की बात करें तो एसटी में वन ट्वेंटी, एससी में वन सेवेंटी टू, ओपन में वन सिक्सटी और एट और अदर बैकवर्ड क्लासेस में आपका वन फिफ्टी थ्री जा सकता है, कट ऑफ जा सकते हैं। मुझे कुछ कोर्सेज के कट ऑफ देखे थे लास्ट ईयर के, तो मैंने उनके अकॉर्डिंग आपको वीडियो बना दी है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Please like comment and subscribe करना ना भूलें and thanks for watching my video.